नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। इस वीडियो में मैं आपके लिए एक राजस्थान का महत्वपूर्ण टॉपिक, राजस्थानी जो ख्यातें हैं जिसे ख्यात बोलते हैं, वो लेके आया हूँ। और इससे संबंधित आज इस वीडियो में जो है हम महत्वपूर्ण ख्यातों के बारे में जानेंगे, ख्यात क्या होती है या कौन-कौन सी ख्यात प्रसिद्ध थी। तो जहाँ से सवाल बनते हैं इम्पोर्टेंट ख्यात, उनके बारे में आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो शुरू करते हैं राजस्थानी ख्यात। तो दोस्तों ख्यात से संबंधित जो बातें हैं उसको देखते हैं। ख्यात है जो इतिहास संबंधी साहित्य है, जिसके लेखन का जो प्रचलन है भारत के उन क्षेत्रों में था जिसे आजकल राजस्थान के नाम से जाना जाता है। अगला देखते हैं हम, ख्यात जो है उस मूलतः संस्कृत का शब्द है, जिसमें ख्यात धातु में तय प्रत्यय जोड़ने पर ख्यात शब्द बना है, जिसका अर्थ है भूतकाल की घटनाओं का वर्णन या भूतकाल को ज्ञात करना। तो दोस्तों लुई जीपीओ टेसिटोरी सर्वप्रथम एक सर्वाधिक ख्यातों को प्रकाश में लाने वाले व्यक्ति थे। इंपॉर्टेंट नाम है कि ख्यातों को किसने प्रकाश में लाया था, तो लुई जीपीओ टेसिटोरी। और ख्यात जो है राजस्थानी भाषा के गद्य में लिखा गया साहित्य, यानी इसकी भाषा जो होती थी वो गद्य और पद्य जो होते हैं उसमें गद्य में लिखी गई थी। तो ये इम्पोर्टेंट है कि ख्यात किस भाषा, राजस्थान में किस भाषा में लिखा गया, तो गद्य में लिखा गया साहित्य था। कुछ प्रसिद्ध जो ख्यातें हैं उनके नाम देख लेते हैं। तो दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट नाम ख्यातों के हैं। मुहणोत नैणसी की ख्यात, ये मुहणोत है। जोधपुर राज्य की ख्यात, उदयभान चंपावत री ख्यात, मुंदियार दी ख्यात, बाकीदास री ख्यात, दयालदास री ख्यात, मारवाड़ री ख्यात, जैसलमेर री ख्यात और जसवंत सिंह री ख्यात। तो कुछ इंपॉर्टेंट ख्यातें थी दोस्तों। अब हम एक एक को देखते हैं। तो सबसे पहले हम जो देखेंगे वह है मुहणोत नैणसी री ख्यात। तो इस ख्यात के लेखक जो है मुहणोत नैणसी है और जोधपुर के शासक जो जसवंत सिंह का दीवान था, ये मुहणोत नैणसी जो था वह जोधपुर के शासक जसवंत सिंह का दीवान था। मुहणोत नैणसी को जो जयपुर निवासी अपने एक मुंशी देवी प्रसाद हुए थे, उन्होंने राजपूताना का अबुल फजल कहा है। तो तीनों सवाल इंपॉर्टेंट है कि जोधपुर के शासक जसवंत सिंह का दीवान जिन्होंने एक प्रसिद्ध ख्यात लिखी, उनका नाम तो मुहणोत नैणसी, और इन्हीं के नाम पे मुहणोत नैणसी की ख्यात पड़ा है। और राजपूताना का अबुल फजल भी मुहणोत नैणसी को कहा जाता है। और दोस्तों यह जो है राजस्थान की सबसे प्राचीन ख्यात है और सबसे विश्वसनीय ख्यात भी है, और इस ख्यात को राजस्थान का ऐतिहासिक ग्रंथ माना जाता है।
और देखते हैं हम इसमें, इस ख्यात में जोधपुर, गुजरात, मालवा, बुंदेलखंड व राजपूत राजाओं का विस्तृत रूप से वर्णन मिलता है, यानी इनका वर्णन किया गया है इसमें। और इस ग्रंथ में जो ये ग्रंथ है इसमें राजपूत की जो राजपूतों की 26 शाखाओं का वर्णन किया गया है। और इस ग्रंथ की खास विशेषता है कि इस ग्रंथ में कहीं पे भी है शब्द का प्रयोग नहीं हुआ। ये ख्यात जो है मारवाड़ की डिंगल में रचित है। डिंगल और पिंगल दो भाषाएं होती थी तो उसमें डिंगल में रचित है। एक थोड़ा स्मरणीय तथ्य देख लेते हैं। और मुहणोत नैणसी के ग्रंथ मारवाड़ परगना की विगत जो था उसको राजस्थान का गजेटियर कहा जाता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट सवाल है कि राजस्थान का गजेटियर किस ख्यात को कहा जाता है, तो यह है मुहणोत नैणसी री ख्यात को कहा जाता है। और इसमें मारवाड़ राज्य की ख्यात का खूब विस्तृत है और इसे सर्वसंग्रह भी कहा जाता है। आगे हम बात करते हैं दयालदास री ख्यात की। तो दयालदास री जो ख्यात है उसका मुख्यतः संबंध जो है बीकानेर के राठौड़ों से है। और यह ख्यात दो गण, दो जो खंड है उसमें विभाजित है। प्रथम खंड में मारवाड़ के राठौड़ों को प्रारंभ से लेकर जोधा तक का वर्णन है और द्वितीय खंड में बीकानेर के राव बीका से लेकर सरदार सिंह तक का वर्णन है। दयालदास ने यह रचना जो है सूरज सिंह के काल में की थी, यानी जब ये ख्यात लिखी जा रही थी उस समय सूरज सिंह राजा थे। इसके अलावा हम देखें बाकीदास री ख्यात, तो ये जोधपुर राज्य की ख्यात है। बाकीदास जोधपुर राज्य जो था उसके शासक मान सिंह राठौड़ के दरबारी थे और इसने जो है राजस्थान के राजाओं द्वारा अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार करने के संबंध में कहा, आयो अंग्रेज मुल्क रे ऊपर। तो ये कथन आ सकता है कि आयो अंग्रेज मुल्क रे ऊपर किसने कहा है, तो यह जो कहा है वह बाकीदास ने कहा है। आगे हम दोस्तों बात करते हैं अगली ख्यात की। तो अगली अगली ख्यात मुंडियार री ख्यात है। उससे पहले हम बाकीदास के बारे में कुछ अन्य बातें देख लेते हैं। तो बाकीदास री ख्यात में राजस्थान में कन्यावध रोकने के बारे में वर्णन किया गया है और बाकीदास री ख्यात में बीकानेर के शासक रतन सिंह के द्वारा प्रयाग यानी जो गया है तीर्थ स्थल पर कन्यावध रोकने की शपथ का वर्णन किया गया। तो बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट सवाल है ये, इसको याद रखिएगा कि किस ख्यात में कन्यावध रोकने का वर्णन किया गया, तो बाकीदास री ख्यात। और बाकीदास री ख्यात को जोधपुर राज्य की ख्यात भी कहा जाता है। अब अब आगे जो हम बात करते हैं मुंडियार की ख्यात यानी राठौड़ों की ख्यात की, तो इसके अंदर देखते हैं दोस्तों जो मुंडियार की ख्यात है उसका संबंध जोधपुर के राठौड़ों से है और इस ख्यात की एक प्रति सीतामऊ के नटनागर संस्थान में भी उपलब्ध है। मुंडियार की ख्यात जो है मुगल शासकों की मारवाड़ की कन्याओं से विवाह की जानकारी मिलती है और मुंडियार की ख्यात को राठौड़ों की ख्यात भी कहा जाता है।
ये नाट्य संस्थान है उसके अंदर उपलब्ध है। आगे हम देखते हैं मारवाड़ परगना री विगत। तो मारवाड़ परगना की जो विगत है इस ख्यात के लेखक भी मुहणोत नैणसी है और सबसे बड़ी ख्यात है ये। इसके अलावा मारवाड़ परगना की विगत को राजस्थान का गजेटियर कहा जाता है। तो दोस्तों ये हमने कुछ ख्यातें देखी जिसमें मुहणोत नैणसी री ख्यात, दयालदास री ख्यात, मुंडियार री ख्यात, बाकीदास री ख्यात, मारवाड़ परगना की विगत, ये सारे देखे। अब इससे संबंधित हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर देखते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करते हैं। तो पहला जो है मुहणोत नैणसी री ख्यात के लेखक कौन है? तो मुहणोत नैणसी री ख्यात के लेखक है मुहणोत नैणसी। राजस्थान की सबसे प्राचीन जो ख्यात है उसका नाम बताना है, तो यह है मुहणोत नैणसी री ख्यात। मुहणोत नैणसी री ख्यात किस भाषा में लिखी गई? मारवाड़ी व डिंगल भाषा में। मुहणोत नैणसी को राज, राज राजपुताना का जो अबुल फजल है किसने कहा था? तो मुंशी देवी प्रसाद ने कहा था। आगे देखते हैं अबुल फजल कौन था? तो अबुल फजल जो था फारसी इतिहासकार था, जिसने आईने अकबरी की भी रचना की थी। अबुल फजल को जो है अकबर के टाइम में जो था ये नवरत्नों में शामिल था। अकबर के जो नौ नवरत्न थे उनमें से यह भी एक था। और अबुल फजल का जन्म जो है राजस्थान के नागौर में हुआ। जोधपुर का गजेटियर मुहणोत नैणसी ख्यात को कहा जाता है। इसके अलावा अगर हम देखें तो राजस्थान की उस ख्यात का नाम बताओ जिसमें राजपूतों की छत्तीस शाखाओं का वर्णन मिलता है, तो मुहणोत नैणसी ख्यात है। मुहणोत नैणसी ख्यात में राजपूतों की कितनी शाखाओं का है? तो छत्तीस शाखाओं का वर्णन किया गया है। और मुहणोत नैणसी जोधपुर के किस शासक के दीवान थे? तो रावत जो राजा जो जसवंत सिंह थे उनके दीवान थे। जोधपुर के शासक जसवंत सिंह के उनके दीवान का नाम बताओ जो मुहणोत नैणसी के लिखी गई थी, ये वही सवाल है, मुहणोत नैणसी इसका आंसर हो जाएगा। बाकीदास री ख्यात के लेखक बाकीदास खुद। आगे देखते हैं राजस्थान की उस ख्यात का नाम बताओ जिसमें कन्यावध रोकने के बारे में वर्णन किया गया, तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, बाकीदास री ख्यात इसका सही आंसर हो जाएगा। बाकीदास री ख्यात का लेखक बाकीदास जोधपुर के किस शासक का दरबारी कवि था? तो यह जो था मान सिंह का दरबारी कवि था। बाकीदास री ख्यात को किस अन्य नाम से जाना जाता था? जोधपुर राज्य री ख्यात के नाम से जाना जाता था। जोधपुर राज्य की ख्यात का लेखक कौन था? तो बाकीदास था। दयालदास री ख्यात के लेखक कौन थे? दयालदास खुद थे। आगे देखते हैं हम सवाल।
दयालदास री ख्यात का लेखक दयालदास बीकानेर के किस शासक का दरबारी कवि था? तो ये रतन सिंह का दरबारी कवि था। बीकानेर के राठौड़ के शासकों की जानकारी राजस्थान के किस ख्यात में मिलती है? तो ये दयालदास री ख्यात में मिलती है। राजस्थान की उस ख्यात का नाम बताओ जिसे बीकानेर के राठौड़ों की ख्यात भी कहा जाता है, तो ये दयालदास री ख्यात ही हो जाएगा इसका आंसर। इसी को बीकानेर की ख्यात, राठौड़ों की ख्यात कहा जाता था। तो ये वापस रिपीट हो गया यहाँ पे भी। राजस्थान की उस ख्यात का नाम बताओ जिसमें मुगल शासकों की मारवाड़ की कन्याओं से विवाह की जानकारी मिलती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुंडियार री ख्यात। और मुंडियार री ख्यात को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो राठौड़ों की ख्यात के नाम से। ये वापस वही सवाल रिपीट कि राठौड़ों की ख्यात किसे कहा जाता है? तो मुंडियार री ख्यात। मारवाड़ परगना की विगत के लेखक कौन है? तो मुहणोत नैणसी है। राजस्थान की सबसे बड़ी ख्यात कौन सी है? मारवाड़ रा परगना की विगत। ये राजस्थान की सबसे बड़ी ख्यात है। मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है दोस्तों। राजस्थान का गजेटियर, ये भी मारवाड़ परगना की विगत इसको कहा जाता है। इसके अलावा हम देखते हैं अबुल फजल ने आईने अकबरी ग्रंथ की तुलना मुहणोत नैणसी की किस ख्यात से की है? तो ये मारवाड़ परगना की ख्यात से की है। आईने अकबरी नामक ग्रंथ के लेखक अबुल फजल ने। ख्यात क्या है? ख्यात जो है राजस्थानी भाषा में लिखे गए साहित्य है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये आज का जो वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो दोस्तों इसी प्रकार आगे वीडियो के लिए आप प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स।